फिल्म अभिनेता शुशान सिंग राजपूत के केस को लेकर दिल्ली में सुनवाई से पहले सीनियर एड़ोकेट एपी सिंग का बड़ा ब्यान सामने आ रहा है आईए आपको सुनाते हैं मीडिया से मुखातिव होते हुए एपी सिंग ने दिवगंद सुशान सिंग राजपूत के जीवनी पर बनने वाले फिल्म और सुशान केस को लेकर क्या कुछ कहा देखिए हमने अपनी तरफ से जो शशानक फिल्म बना रहे हैं हमारे डायरेक्टर प्रडूसर की तरफ से हमने रेटिन स्टेट्मेंट रेप्लाई एड्मिशन डिनायल एफिडेविट और सब चीजे डाकूमेंट सारे फाइल कर दिये हैं दिल्ली उच्छन्याले में कोट में और कल अन्रेवल हाई कोट में कल सुनवाई है मैटर लिस्टेड है और वहाँ पर देखेंगे देखिए हमारे जो डायरेक्टर प्रडूसर रहे हैं वो पूरवांचल की बज़े से कहिए मुंबई फिल्म इंड़स्ट्री की ये सभ्यता और सभी समात की सभ्यता औ मत हुई है शुषान सिंग्राजपूत उनका साथ ही था उसके शोक में उसके पिता के पास बहन परिवार के पास वहाँ चले गए पटना में मिलने चले गए उनके गाउं में पहुच गए उनके साथ सुख संबेदना वेक्ट कर दी दुख वेक्ट कर दिया तो दुख वेक के फिल्म डायरेक्टर हमारे क्वाइंट है वो उस पर फिल्म बना रहे हैं तो शशांक फिल्म चार लोगों पर आधारित है नेपोटिज्म के खिलाव है उसकी स्टूरी बिल्कुल इस तरह से है कि लोग आत्मत्याओं के लिए मजबूर न करें सामाजिक बुराई के कि आरेन बबबर के इस फिल्म से कैरियर पर भी फर्क पड़ेगा देखे आरेन बबबर राजबबबर जी का लड़का है राजबबर जी बहुत अच्छे हीरो रहे हैं आरेन बबबर चांदी के चमच को लेके पैदा होने वाले बच्चों में से हैं राजबीर सिंग और समाज के निर्माण के लिए दिशा देने के काम करते हैं हमारे युवा पीडिको हमारे जीवन के लोगों को जीने के लिए अच्छी तरह से शिक्षाप्रद होनी चाहिए कोई भी फिल्म राज बबर जीने भी कही सिक्षाप्रद फिल्में की हैं और आशा करता हूं उनके प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका लाइफ 24 मीडिय अंसिट्यूट एड्मिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170 9560464170